इस टाइम पर ताज़े ताज़े हरे मटर सभी के घरों में मिल जाते हैं। तो आइए आज बनाते हैं यूपी बिहार की फ़ेमस मटर का निमोना, या इसे गुदला भी कहते हैं कहीं कहीं की स्वादिष्ट सब्ज़ी की रेसिपी। ये ऐसी सब्ज़ी है जिसमें मसाले का यूज़ बहुत कम होता है और मटर से ही इसकी ग्रेवी बनती है और बहुत ही डिलीशियस बनती है। नमस्कार दोस्तों, सुमीज़ यमी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मटर का निमोना बनाने के लिए हमने यहाँ पर 15 से 20 छोटे साइज़ के आलू को बॉईल करके ले लिया है। तीन कप हरे ताज़े मटर के दाने लिए हैं, जिसमें से दो कप और थोड़ी सी धनिया के स्टेम्स डालकर ग्राइंड कर लेंगे। मोटा दरदरा पीसना है मटर को। इसके बाद हम दो टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल गरम करेंगे और इसमें जो बॉयल किया हुआ आलू हमने रखा है, वो गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। आलू को पकाना नहीं है क्योंकि ये पहले से बॉयल किया हुआ है, इसलिए टाइम बहुत कम लगेगा और फटाफट से ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। अगर आपने पहले भी निमोना बनाया है तो एक बार इस तरीके से बनाएँ और देखें क्या अंतर होता है टेस्ट में। तो आलू यहाँ पर हो चुका है, सारे आलू मैंने निकाल लिए तेल में से। अब ये जो बचा हुआ तेल है इसी में आधी चम्मच जीरा, दो तीन तेज पत्ता और दो पिंच हींग डालेंगे और जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा तब इसमें दो चॉप किए हुए, बारीक चॉप किए हुए प्याज डाल देंगे। प्याज के साथ ही जो साबुत मटर के दाने हमने रखे थे वो ऐड करेंगे और थोड़ा सा नमक भी डालेंगे। लो फ्लेम पर सारी कुकिंग करनी है अभी शुरुआत में, क्योंकि मटर का कलर हमें चेंज नहीं करना है, इसे ग्रीन ही रखना है, सिर्फ इसे सॉफ्ट करना है। तो हम लो फ्लेम पर ढककर इसे पकाएँगे। पाँच से छः मिनट में ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मटर थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें तीन बारीक कटे हुए टमाटर डालेंगे। यहाँ पर मैंने देसी टमाटर यूज़ किया है, इसका खट्टा टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इस करी में। आप कोई भी टमाटर डाल सकते हैं। टमाटर को पेस्ट मत बनाइए, बारीक काट कर डालिए तो देखने में भी करी बहुत अच्छी लगती है। टमाटर और मटर के अच्छी तरह पकने तक हम इसे ढककर कुक करेंगे। लो फ्लेम पर ही कुक करना है। जब सभी चीज़ें सॉफ्ट हो जाए तब इसमें कुछ मसाले हम ऐड करेंगे। बहुत कम मात्रा में मसाला यहाँ पर यूज़ करना है। तो एक छोटा चम्मच लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाला है, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और चौथाई चम्मच ही लाल मिर्च का पाउडर।
सभी चीज़ों को लो फ्लेम पर तब तक भूनें जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे मसालों की और फ्लेम को हाई मत, बिल्कुल भी ना करें। इससे मसाले का कलर चेंज हो जाएगा और वो थोड़ा डार्क कलर का हो जाएगा तो बाद में निमोना अच्छा नहीं लगेगा। मसालों से जब खुशबू आने लगेगी तब इसमें हम पीसे हुए मटर ऐड कर देंगे और ग्राइंडर जार में थोड़ा पानी डालकर सारा पेस्ट निकाल कर उसे भी डाल देंगे। इसे भी हमें लो फ्लेम पर ही कुक करना है। तो अच्छी तरह मिक्स करके हम कवर लगाकर फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। मटर को सिर्फ़ पकाना है और उसका कच्चापन दूर करना है। पीसा हुआ मटर है, बहुत टाइम नहीं लेगा, लेकिन तेज आँच पर भूनेंगे तो कलर ख़राब हो जाएगा आपकी ग्रेवी का। इस बात का आप ध्यान रखें। तो पाँच से छः मिनट में ये भी अच्छी तरह भुन जाता है। तो जब मटर से खुशबू आने लगे पके मटर की, यानी कि उसका कच्चापन चला जाए, तब हम इसमें बॉयल किए हुए आलू डालेंगे और जितनी ग्रेवी हमें चाहिए उतना गर्म पानी ऐड करेंगे। पानी के साथ ही हम इसमें नमक भी स्वाद के अनुसार मिलाएँगे, क्योंकि हमने शुरू में सिर्फ़ आधा चम्मच नमक डाला था, जो कि टमाटर और मटर को कुक करने के लिए ऐड किया था। अब ग्रेवी के हिसाब से नमक ऐड करेंगे और साथ ही आधी चम्मच हम यहाँ पर गरम मसाला भी ऐड करेंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आधी चम्मच से थोड़ा कम ही डाला है यहाँ पर। तो सभी चीज़ों को मिक्स करके ढक के लो टू मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः मिनट तक पकने दें। इससे मसालों का और नमक का फ्लेवर पूरा अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा सभी चीज़ों में। ग्रेवी बनकर तैयार है। इसमें फ्रेश हरा धनिया ऊपर से ऐड करके पाँच मिनट के लिए ढककर छोड़ दें, गैस ऑफ़ कर दें और पाँच मिनट के बाद ये मटर का निमोना सर्व करने के लिए तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म चावल या रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस निमोना बनी है। आप ज़रूर एक बार इस तरह से बनाएँ, आपको ये बहुत पसंद आने वाली है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ। पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।